Hello guys, welcome back to my new video. Guys आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों हम 2023 में बिल्कुल नए तरीके से अपने Yt studio को कैसे यूज कर सकते हैं, Yt studio के फुल यूज़ के बारे में बताने वाला हूं। और साथ ही दोस्तों आपको इस video में मेरा अर्निंग भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सो video को पूरा एंड तक देखना। और अगर आपके चैनल पे सात आठ नौ दस व्यूज़ पर ही video अटक जाता है, रुक जाता है, तो दोस्तों ऐसे कमाल के फीचर्स बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आप अपने चैनल को ग्रो कर पाओगे, video को वायरल करवा पाओगे, ठीक है। अगर video वायरल नहीं होता है तो चैनल कहाँ ही ग्रो होने वाला है। तो सबसे पहले video पे ध्यान देना चाहिए, तभी आपका चैनल ग्रो होगा। तो बहुत ही बेस्ट फीचर्स बताने वाला हूँ जहाँ से आपका video वायरल हो सकता है, ठीक है। सो आप इस video को पूरा एंड तक देखो और video अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि अभी तक मेरे साढ़े चार लाख सब्सक्राइबर हुए हैं और अभी तक मैंने यूट्यूब से जितना कुछ सीखा है सारा कुछ आपके साथ इस एक महीने में शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों हम अपने Yt studio को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे मैं स्क्रीन शेयर कर देता हूँ, ठीक है। जैसे ही हम Yt studio को ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो गाइज़ हमारे सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, जहाँ पे दोस्तों हमारा चैनल का नाम शो हो जाएगा, सब्सक्राइबर कितने हैं वो शो हो जाएंगे और साथ ही दोस्तों हमारे चैनल का लोगो शो हो जाएगा। वैसे ये मेरा दूसरा एक चैनल है एक्सपेरिमेंट का। यहाँ पे देख सकते हो channel analytics, views, watch time, subscriber और एस्टिमेट रेवेन्यू है। और ये सभी दोस्तों लास्ट अट्ठाईस दिन के हैं। हमने व्यूज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक किया है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप इस पे क्लिक करके देख सकते हो कि आपको किस दिन कितने व्यूज़ मिले हैं। और ऊपर में लास्ट अट्ठाईस दिन का ऑप्शन है, इस पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों लास्ट सेवन डेज़, लास्ट अट्ठाईस दिन, लास्ट नब्बे दिन और इस तरीके से लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन, लाइफ टाइम। और नीचे में आप देख सकते हो पूरे मंथ का भी आप चाहो, लास्ट जो भी मंथ गए हैं उन सभी मंथ का आप यहाँ पे व्यूज़ चेक कर पाओगे। इसी तरीके से हम इस साइड स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप वॉच टाइम चेक कर पाओगे, सब्सक्राइबर चेक कर पाओगे। और दोस्तों इस साइड स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे रिवेन्यू जो आपका अर्निंग है वो चेक कर पाओगे, ठीक है, किस दिन कितना अर्निंग बना हुआ है। फिर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखो दोस्तों टॉप कंटेंट में आपका यहाँ पे जो भी लास्ट अट्ठाईस दिन में सबसे ज़्यादा video पे व्यूज़ आया होगा वो सभी video शो हो जाएंगे और बगल में व्यूज़ भी दिख जाएगा। उसके बाद रियल टाइम व्यूज़ में आप देख सकते हो लास्ट अड़तालीस घंटे में व्यूज़ आपका कितना है वो शो हो जाएगा और किस किस video से ये व्यूज़ आए हैं वो भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो ऊपर में एक कंटेंट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। हम थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखो टॉप video और ये लास्ट अट्ठाईस दिन का है और इसमें व्यूज़ आप देख सकते हो यहाँ। उसके बाद यहाँ पे देखो how views find your videos, ठीक है। तो यहाँ पे यूट्यूब से कितना परसेंट आया है, ठीक है, यूट्यूब सर्च से, सजेस्टिंग video से, उसके बाद ब्राउज फीचर, अदर यूट्यूब, ये सारे परसेंटेज में आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। बगल में स्क्रॉल स्क्रॉल करेंगे तो यूट्यूब सर्च टर्म्स आप देख सकते हो, क्या क्या सर्च किया गया है। और यहाँ पे देखो कंटेंट सजेस्टिंग यू, मतलब मेरे को यूट्यूब पर्सनली ये कंटेंट सजेस्ट कर रहा है। सो एक्सटर्नल साइट और ऐप्स, ठीक है, तो ये Google search, WhatsApp, GB WhatsApp इस तरीके से यहाँ पे आ रहा है। मतलब उसके बाद देखो नीचे में की मोमेंट्स फॉर ऑडियंस रिटेंशन, और ये दोस्तों लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन का आपको देखने को मिलेगा। ये देखो कितना परसेंट है, चालीस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट और सत्ताईस परसेंट। ये लास्ट आपका जो भी तीन video होगा उसके लिए है, ठीक है। उसके बाद देखो दोस्तों ऊपर में एक ऑडियंस का ऑप्शन आपको मिल जाता है, हम इस ऑप्शन पे आएंगे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखो, ये दोस्तों जो एक ऑप्शन है ये बहुत ही कमाल का फीचर्स है, जिसमें आप ये पता कर सकते हो कि आपके ऑडियंस कब सबसे ज़्यादा यूट्यूब पे एक्टिव रह रहे हैं। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो जहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़्यादा जो कलर है डार्क होगा, ठीक है, वहाँ पे दोस्तों उस टाइमिंग और उस दिन सबसे ज़्यादा आपके ऑडियंस एक्टिव रह रहे हैं। सो ये चीज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हो और उस वो जब एक्टिव रह रहे हैं तब आप video अपलोड करो, जिससे कि व्यूज़ आने का चांस ज़्यादा है। फिर यहाँ पे देखो एज का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप चेक कर पाओगे कि कितने एज के लोग हमारे वीडियोज़ को देख रहे हैं। फिर यहाँ पे जेंडर देख सकते हो, कितने मेल फीमेल कितने परसेंट video को वॉच कर रहे हैं। सो आप ये चीज़ यहाँ पे चेक कर सकते हो। उसके बाद देखो यहाँ पे टॉप जियोग्राफिक्स ये है, तो आप देख सकते हो ये कंट्री है, ठीक है, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडोनेशिया और नेपाल। इससे कितने परसेंट व्यूज़ हमारे चैनल पे आए हैं, हमारे वीडियोस पे आए हैं, वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद नीचे कुछ ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, हम यहाँ पे रिवेन्यू का जो ऑप्शन एक मिलता है हम इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो दोस्तों रिवेन्यू आपका शो हो जाएगा, जो भी आपने अर्निंग किया होगा वो। उसके बगल में दोस्तों यहाँ पे देख लो आरपीएम शो हो जाएगा, ठीक है। हाँ, ये देखो आरपीएम काफ़ी डाउन है। यहाँ पे आ, ये देखो सीपीएम जो है 59 है, ठीक है, बहुत ही दोस्तों अभी डाउन चल रहा है अर्निंग के मामले में। और यहाँ पे monthly earning monthly estimate revenue आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा कम हुआ है, बहुत ही कम अर्निंग होती है। और यहाँ पे टॉप अर्निंग कंटेंट्स, ठीक है, इन सभी कंटेंट में सबसे ज़्यादा अर्निंग हो रही है, आप चेक कर पाओगे। वैसे तो ये अभी जिसका चैनल मोनेटाइज है उसके लिए है, और अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आप सीख लिए हो तो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। एक्स्ट्रा नॉलेज रहना चाहिए, जब आपका चैनल मोनेटाइज होगा तब आपको ये सभी फीचर्स काम आएंगे। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे देखो नीचे एक ऑप्शन मिलता है हमें कंटेंट का, ठीक है, हम इस कंटेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं ऊपर में शॉर्ट बाय का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे मोस्ट व्यूज़ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही ऑप्शन को हम सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों हमारे चैनल पे सबसे ज़्यादा जिस video पे व्यूज़ आया होगा वो सभी वीडियोज़ आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे शॉर्ट, लाइव, प्लेलिस्ट, ठीक है, ये सब कुछ आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे शॉर्ट video मिल जाएगा, लाइव मिल जाएगा और प्लेलिस्ट।
उसके बाद दोस्तों नीचे में देखो एक आपको एनालिटिक्स का ऑप्शन मिल जाता है जो कि हमने बता दिया है आपको, ठीक है। सो इसके बारे में अब ज़्यादा जानना नहीं है, यहाँ पे आपको अलग से एक ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, ये मैंने आपको बताया। उसके बाद दोस्तों बगल में आप देखो कमेंट का एक ऑप्शन है, इस पर हम आएंगे। यहाँ पे देखो जितने कमेंट है वो सभी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। बहुत कुछ चेंज हुआ है 2022 में, 2022 से 2023 तक बहुत कुछ चेंज हो चुका है अभी Yt studio में। तो यहाँ से देखो हम आ, किसी भी कमेंट पे इस तरीके से रिप्लाई कर सकते हैं, उनको लाइक कर सकते हैं कमेंट को। उसके बाद मोनेटाइजेशन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है, you are a YouTube partner दिखा रहा है, बट अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो आप में कुछ इस तरीके से क्राइटेरिया दिखाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। सो ये चीज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और पर्सनली किसी video को दोस्तों, किसी video का आपको thumbnail, title, tag, description edit करना है तो video पे क्लिक करना है। ऊपर में देखो एक पेंसिल का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में सबसे पहले थंबनेल चेंज करके दिखाएंगे, तो ये ऊपर में देखो पेंसिल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, चेंज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके सीधे गैलरी से कोई भी थंबनेल आपने बना रखा है वो ले लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो टाइटल है इसमें हम कुछ एडिटिंग कर सकते हैं। ये देखो जो भी आपको डालना है वो डाल सकते हो। बाकी नीचे में डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी आपको डिस्क्रिप्शन में चेंजिंग करना है, डिस्क्रिप्शन ऐड करना है, वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो। उसके बाद विजिबिलिटी में आप देख सकते हो यहाँ पे पब्लिक है video, यहाँ पे आप प्राइवेट कर सकते हो, अनलिस्ट कर सकते हो और पब्लिक का ऑप्शन है, सो आप अपने अनुसार कर सकते हो। फिर नीचे में शेड्यूल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके अपने टाइमिंग को सिलेक्ट कर सकते हो। जो टाइम आप सिलेक्ट करोगे उस टाइम में आपका video ऑटोमेटिक पब्लिक हो जाएगा। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियंस का, ठीक है। ऑडियंस वाले ऑप्शन पे आएंगे। यहाँ पे देखो अगर बच्चों के लिए कंटेंट है, बच्चों के लिए video है तो येस पे क्लिक करना है, बच्चों के लिए video नहीं है तो नो पे क्लिक करो। फिर यहाँ पे ऐड टू प्लेलिस्ट, आप प्लेलिस्ट ऐड कर पाओगे। फिर यहाँ पे टैग का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे टैग लगा सकते हो। देखो यहाँ पे मैंने पूरा टैग लगा रखा है। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी video का है, ठीक है। तो video का कैटेगरी पे आप क्लिक करके आप अपने video का कैटेगरी जो भी सिलेक्ट करना चाहो, जिस कैटेगरी का video है वो सिलेक्ट कर सकते हो। फिर यहाँ पे कमेंट है और भी ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अगर आपको video को डिलीट करना है तो यहाँ पे नीचे में डिलीट फ्रॉम यूट्यूब का ऑप्शन है, आप यहाँ से video को डिलीट कर सकते हो, ठीक है। ये पर्सनली इस एक video को डिलीट कर सकते हो यहाँ से। और जितने भी आपने चेंज किया है ऊपर में सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप सीधे video को यहाँ पे जो भी आपने चेंज किया होगा उसमें आप उसे सेव कर सकते हो। सो, दोस्तों इस तरीके से हम 2023 में Yt studio को फुल यूज कर सकते हैं। आपको video कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, और video अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर, ठीक है, कर देना। फ़िलहाल इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।